जिन भी विद्यार्थियों को दसवीं या फिर बारहवीं Haryana Open School यानी यानी कि घर बैठे करनी है तो उनके लिए मार्च 2025 परीक्षा के लिए आवेदन शुरू हो चुके हैं। आप हरियाणा बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। उसके लिए कुछ शुल्क और जो अंतिम तिथि है वो इस लेटर के अंदर दिखाई गई है। तो दसवीं के लिए बिना लेट फीस के आप एडमिशन ले सकते हो सोलह नौ दो हज़ार चौबीस से पंद्रह दस दो हज़ार चौबीस तक। उसके लिए आपकी फ़ीस लगेगी बारह सौ रुपये। उसके बाद आप सोलह दस से पंद्रह ग्यारह तक सौ रुपये विलंब शुल्क सहित आप एडमिशन ले सकते हो और सोलह ग्यारह से दस बारह तक आप तीन सौ रुपये लेट फ़ीस के साथ, उसके बाद ग्यारह बारह से इकतीस बारह तक हज़ार रुपये लेट फ़ीस के साथ आप आवेदन कर सकते हो। इसी तरीके से सीनियर सेकेंडरी यानी प्लस टू के लिए सोलह नौ दो हज़ार चौबीस से पंद्रह दस दो हज़ार चौबीस तक आप साढ़े बारह सौ रुपये फ़ीस के साथ ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो और उसके बाद सौ रुपये, तीन सौ रुपये और हज़ार रुपये लेट फ़ीस के साथ आप निम्न डेटों में भी एडमिशन ले सकते हो। तो secondary, senior secondary fresh श्रेणी में प्रायोगिक परीक्षा के लिए सौ रुपये प्रति प्रायोगिक विषय परीक्षा के लिए अलग से दे होंगे, यानी कि अगर आपके पास प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है तो उसके प्रति सब्जेक्ट के हिसाब से सौ रुपये अलग से दिए जाएंगे। सीनियर सेकेंडरी में अतिरिक्त विषय के लिए दो सौ रुपये प्रति विषय अलग से दे होंगे, यानी कि अगर आप प्लस टू के अंदर कोई एडिशनल सब्जेक्ट लेते हो तो उसके लिए आपको एक एडिशनल सब्जेक्ट के दो सौ रुपये अलग से देने होंगे। इसके लिए अतिरिक्त ऐसे परीक्षार्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन के साथ ही परीक्षा के माध्यम का चुनाव करना होगा, यानी आपको सारी जो ऑप्शन फिल करने हैं वो ऑनलाइन आवेदन के समय ही फिल करने हैं। उसके लिए आपको हरियाणा बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। ये हरियाणा बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पर आप नीचे जैसे स्क्रॉल करोगे तो आपको ये लेटर अगर आपको डाउनलोड करना है तो उसके लिए आप इस लिंक पे क्लिक करोगे, आप ये लेटर अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हो। और आपको ऑनलाइन आवेदन अगर करना है तो ये application form for HOS fresh secondary senior secondary, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेंगे click here for tenth registration. अगर आपको दसवीं के लिए अप्लाई करना है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे, बारहवीं के लिए करना है तो इधर क्लिक करेंगे। पहले आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है, जैसे कि आपको दसवीं के लिए अगर अप्लाई करना है तो आप सारे दिशा निर्देश ठीक से पढ़िएगा, टिक मार करके प्रोसीड करिएगा। ओपन फ्रेश स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिए गए वो आप पढ़ लेंगे। उसके बाद आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, बर्थ प्रूफ के अंदर आप क्या देना चाहेंगे, तो इन चारों में से आप कोई भी सर्टिफिकेट आप बर्थ प्रूफ के लिए दे सकते हो। और इशूइंग अथॉरिटी यानी जो बर्थ प्रूफ आपका जिसने इशू किया है, जिसके सिग्नेचर उसके ऊपर होते हैं, वो आप यहाँ पे डालेंगे। डेट ऑफ इशू यहाँ पे डालेंगे। फिर चेक एलिजिबिलिटी करके आपका आगे का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा और आप अपना फॉर्म भर सकते हो। फॉर्म भरने के बाद, रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे यूज़र आईडी और पासवर्ड भेज दिया जाएगा, वो आप यहाँ पे एंटर करके लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद अपना आप एप्लीकेशन कंप्लीट करेंगे और लास्ट में आप रजिस्ट्रेशन फ़ीस जो होती है उसको पे करके आप अपना एप्लीकेशन सबमिट फाइनली कर सकते हो। और उसके बाद जो आपको दिशा निर्देश बोर्ड द्वारा दिए जाएंगे आप उनको फॉलो करते हुए मार्च 2025 की परीक्षा में अपीयर हो सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.